हर्याना की हर अपडीट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें एस टीवी हर्याना निउस राम राम नमस्कार आप सब हर्याना निउस देखने लाग रहे सुर मेरे नाम से सोनिया सतनित अपसारे कगना स्वागत करूसों मारे खास हर्यान वी बुलिटिन जो गर्द के हर्याना में तचालो बुलिटिन के शिरवात करांगे बारत और चीन की सीमा पर एक बार फिर तरह विवाद चड़ गया से और इस विवाद में पक्ष और विपक्ष में जो से ताना कशी देख जान लागरी से आप एस शड़र यह दोनु पक्षा के पेच में राहुल गांदी ने सरकार ते गद्दार बताते हुआ रोप लगाए के गद्दार न बारत का एक टुकड़ा चीन तरे दिया राहुल के इस बयान पर मंत्रों निली विजने पलठवार करया अजनू वले के राहुल तचीन के परवक्ता से विजनका याकरावल गांदी लांबे टैमता देशन अपमानित करन का काम कर रहे हैं देश की सेना के होसले नंगां क्म करन का काम करन लागरी से जिस प्रकार के बार-बार वो ब्यान देते हैं उससे ऐसा लगता है कि वो हिंदुस्तानी नाहों के चैना के स्पोक्सपर्शन है नरेंदर मुदी शेर है और नरेंदर मुदी ने करके दिखाया है पाकिस्तान में घुश कर उनको सबक सिखाया है और चैना के साथ भी अब जो हमारा समझोता हुआ है जिससे लद्दाख में सैनाएं पीछे हट रही है ये भी इतहासिक है हारियना के पूर्ब सीम और इनलो सुपरी मौपी चोटाला ने तीनों क्रिशी कानूना पर सरकार ने गेरते हो इनू कया से कि तीनों क्रिशी कानून जो सें ये किसान विरोधी से उनको आके क्रिशी प्रधान देश में किसाना की मंगा के न देखी करी जान लागे उनने कहा कि अगर देश का किसान खुश हाल होगा तो देश माला माल होगा कृश्री कानूना के विरोध में बेचोटाला के स्तीफे पर न्यू बोले कि अब एने किसाना के खुश हाली खात्र त्याग दिया से उनने कया कि चोटाला परिवार की या परंपरा रही से कि वस्तमाज सेवा खतर खुद के सुख का त्यार करन तक कदे पाच्छे निया थी तेन उनने बीजेपी सरकार पर निशाना साथ ते ओपे चोटाला बोले कि सरकार कि साना अंदोलन ने दबाना लागरी से उने न्यू याद राखना होगा कि कदे बीजेपी ने भी आंदोलन करया था जात अपने अखातर आंदोलन करना था सब काधिकार से साथ हुने प्रदेश की गटपंदन सरकार पे भी कई सवाल ठाए प्रदानमंत्री के चुके से के MSP जारी थी जारी से जारी रवेगी तै MSP पर कानून क्यों नी बनाती आपती के MSP पर कानून बनानम है साथ हुने सरकार ते सवाल करया कि जब नए कानूना था बिचोली खतम हो जाएंगे तै जब बड़े व्यापारी हो मेंगे वह किस कैटेगरी में रखे जाएंगे कि वह भी किसान कूँ आवंगे या फिरूप बोगता और दिपेंदर हुडान के की मकाया जरा सुनो प्राइवेट की बात करी कि आप प्राइवेट का खिलाफत कर रहे हैं प्राइवेट की खिलाफत नहीं कर रहे हैं प्राइवेट आए मगर मंडी के अंदर आने से किसने रोकिया प्राइवेट को प्राइवेट मंडी के अंदर आए और MSP से जावा में खरीदे कि रहें बहार भाव ज्यादा मिलेगा विकल्फ होगा बहार ज्यादा मिलेगा प्राइवेट में तो आपको ये कानून बनाने में क्यों आपती है कि अगर MSP से कम का कोई कॉंट्राक्ट होगा तो वो कानूनी बात देब उस पे बात देऊगा बिचॉलियों की बात करी कि आपने बिचॉलियों से मुख्ट करा दिया कमिशन एजेंट से मैं पूछना चाहता हूं इस सदन से ये जो बड़े बड़े धनाड आएंगे बड़े कॉपरेट हाउस आएंगे ताटा बिरला अदानी अंबानी पूर्ती ये किस की शेरिणी में आएंगे बिचॉलियों न में कुछ पवित्र लोग हैं और कुछ और पवित्र लोग हैं पधान मंती जी की बात हम मान लेते हैं कम से कम आप पवित्र लोगों की बात मान लीजे आंदोलन में जो पवित्र लोग हैं अगर आंदोलन कारी पवित्र हैं पवित्र भावना से अपने हक के लिए बैठे है आप उनकी बात मांग लीजिए और इसकी शुरुआत आप दो दो कदम उठाके उसकी शुरुआत करिए आप तुरंट मैं मांग करता हूँ बादचीत के दरवाजे को कि आप भागे तक 11 वे राउने बादचीत से 12 बादचीत के दरवाजे खोलें आपकी परजा है अपनी परजा की बात मानने से आप छोटे नहीं होंगे जो 200 लोगों ने 200 से ज़्यादा किसानों ने अपनी जान पुर्बान करी है उनके परिवारों के लिए आपके लिए सानुबूती का एक शब ने निकला कम से कम उनके परिवारों की मदद के लिए एक फैकेज की घोचना करके विश्वास बनेगा हम विश्वास बनाने वारे लोग हैं विश्वास बनेगा मैं हाँ जोड के आप से परात्ना करता है ये आपकी परजा आपके लोग है इनकी बात मानिये आपने दिपेंदरे हुड़ा सुने के अनलाग रहे थे कि MSP पर कानून बनाने में के दिक्कत से तो न्यूज अगर कॉंग्रेस पार्टी की बात करता है तो कॉंग्रेस कारे करता हुए नजर अनलाग रहे से लेकिन इससे बीच फरीदावाद के लोग उससे बाले में कॉंग इसकारे करता हुए तो क्रिशी कानून पर बात करनी चाही तो एक दम चुप होगे एक कारे करता ने नुवत आये कि यह कानून मजदूरा के खलाप से तो ने उनना मैयला कारे करता ते जब पूछा गया कि करुछा रहे है तो उनने भी को जानकारी नहीं मिली यह जो प्रदर्शन करने में जो बातें चल रही है इसको समझ की भी बातों के बज़े से हैं कुछ साफ साफ लोगों को पब्लिक को समझ में नहीं आ रही है कौन सा कानून मेरी हिपका है और कौन सा कानून अनहिपका है योग परदर्शन करते हैं और इनके जो परदर्शन है ये साफ साफ है कि ये जो रसोई का जाइस है और ये दिवस्ता है ये तो तोटल सोशल पब्लिक तो उसमें साथ हो गाई न उसलिए जो बसे हुए प्रवाशी जोग है कांगर उपर अप्टाशार हो रहा है ये रिखना पाच मार्शतर अरियना विदांसबा में बजट सतर की शिरुवात करी जागी बजट सतर न लेका जड़वी पक्षी पाईटे पहला इनुकर न लाग रेसे के सतर की शिरुवात में विश्वास प्रस्ताव लेका आवंगे तैस बार भी न्यू बताया के सतर खातर प्रशा आसन को विड नियमा खागे लेत्यार से सोशल डिस्टेंसिंग राखे जागी कोरोना के नियमा का पूरा ख्याल रखे जागा इस बारे में जानकार देते विदांसबा स्पीकर ग्यांचेत गुपता बोले अक सतर न लेका त्यारी ओन लाग री से सतर में विपक्ष लगा अगर सदन की कारवाई ते एक गंटा पहले तक भी अविश्वास प्रस्ताव में लेका अमस है तो नियमा के नुसार कारवाई जरूर करांगे जहां तक अविश्वास प्रस्ताव की आपने बात कही अभी तक की इस बारे में कोई सूचना विदांसबा को नहीं आई है लेकिन नियमों के मिताबक किसी भी विदानसवा की बैठक से एक घंटा पहले कोई भी सदस्य जो है वो अविस्वास परस्ताव ला सकते है लेकिन नियम ये है कि वो विदानसवा के अंदर बैठक के अंदर अविश्वास परस्ताव के बारे में पढ़ करके सुनाएंगे और यदि कम से कम अठारा जो माननी असदस्य हैं उनकी सपोर्ट करते हैं तो उस अविश्वास परस्ताव के उपर चर्चा हो सकती है अब बड़ा की डियाईजे शोकुमार का कई दिने पर अगरे मंतर निलविज के वाई कपील विश्वास तर जगड़ा हो गया था और इससे बीच डियाईजी शोकुमार जो से वो सस्पेंड कर दिये गए थे तर इससे बीच यह मामला इब तूल पकडता जान लागज रह से इस सिलसले में शुकरवार ने करणार में रोड समाच के लोगा ने डियाईजी शोकुमार के समर्थन में रैली काड़ी इस विरान डियाई जी के समर्थन में जला सचवाले में सीम के नाम गयापन भी सोपया गया रेली में शामिल होनाडी लोगा ने सरकार की ओरता सस्पेंड करे गए डियाई जी शोकुमार्द तुरंत बहाल करने की मांग करी और उनका खलाफ जो FYR करी गई से उसने कैंसल करने की भी मांग करी से तक कई दना पहला एक पाची में अनिल्विज के भाई का पिल्विज गिल्ल लडाई होगी थी डियाई जी शोकुमार की और फिर मैं सस्पेंड कर दिये थे तई रोड समाज के लोग कठे होए से और उन्हें नुकायास है कि वैं सस्पेंड करे गए से कारण तर बता जा क्योंकि जो सस्पेंशन का जो ओर्डर था उसमें कोई कारण नहीं लिख्या होया था सरकार की ओरते अगर फिर अपना रोज प्रकेट करेंगे और प्रदर्शन करेंगे चाहे जीट रोड जाम करना पड़े चाहे हम कुछ करना पड़े किसी भी आद तक जाना पड़े किसाना कांदोन लगाता जारी से सारे किसाने के मांग करना लागे से कतीनों कृश्वी कानून तावले ते तावले केंदर सरकार रद करेंगे ता इस से बीच और याना में किसाना खातर पीजा का लंगर भी सांडोन में देख्या जान लाग रहा से पंजाब ते दिली जारे किसाना खातर फटे अबाद में पीजा का लंगर लाया जान लाग रहा है सफ़ते अबाद के बाईपास पर किसाना खातर बीते साथ दना ते लंगर चाल रहा है जड़े पहला किसाना खातर दाड और रोटी दी जा थी लेकिन इब लंगर में पीजा का प्रबंद करया गया से पीजा का लंगर लगाना ड़े इलनाबाद निवासर गुबिरसंग ना बताए कि उनकी इलनाबाद में पीजा की दुकान से और वे किसाना की सेवा करन खातर पीजा का लंगर लगान लाग रहे हैं उनना बता किस तपा ले दिली के बॉर्डर पे भी किसाना खातर पीजा और बर्गर का भी लंगर लगा चुके से किसाना भी किसाना दिली लाया है जी आज तो मिनबला बर्गता लंगर लागए है टीकरी बड़र अस बना जड़े यह को वीर्जी न सटे राइस्तान दोने लाडने सटे ओवी अनेतिक तोर पे किसे का भी धनम परिवर्टन ना कराया जैसने लेकर प्रदेश सरकार भी लगातार सकरी नजरान लागे सर इस बारे में सरकार कानून बनान की भी सोचती होई नजराई तैस से बीच ग्रेमंत्री निल्वेज ने अधिकारियात दर्मांतरन विरोधी कानू पर लोबन ब्या या फिर जासा या फिर अनेतिक तरीका दर्म परिवर्टन करान की कोशिश पर रोक लागेगी दोश्चियां के खिलाफ फिर सरकार सक्त तैस सक्त कारवाई करेगी तीब ग्रेमंत्री निल्वेज ने दिकारियात निर्देश दिये से प्रारूप त्यार करा गया से के प्रदेश में अनेतिक तौर पर दर्म परिवर्टन ना होन पावे तैस दर्मांतरन विरोधी कानून बनान की त्यारी में सरकार और इसकी गहला अधिकारियात हैं कानून का प्रारूप तयार करण के ग्रेमंत्री निल्वेज ने दिकारियां तैस निर्देश जारी करे से उन तक यास है कि कोई भी किसे भी अनेतिक काम तें किसे का भी दर्म परिवर्टन ना करा सके जई साह हो सै तक कानून बनाया जागा और अनेतिक दर्म परिवर्टन करवान आड़ाप फिर सक्त सक्त कारवाई होगी तो प्रारंबिक प्रारूप के सारे पहलुआं पे विचार करा गया, क्योंकर केकी में लौ लगाए जाएंगे, क्योंकर बेरालाग गगा के दरम परिवर्तन करा गया से, यो दरम परिवर्तन दबाव तक कराया गया है, अधिकारियात कानून का प्रारूप त्यार करन के निर देश्पि घ्रमजने दीएसै और उन्य अधिकारीयां तैय निर्देश जारी करे जो प्रथम प्रारूप से उसमेन अ सारा सब कुछ द्राफ्ट देख्या गया गयाया क्छू कर धरं परिवर्तन की सारी जानकारी मिलता के क्योंकर द्रम परिवर्टन कराया गया कि दोनुपक्षां की सहमती थी दोनुपक्षां की सहमती नी थी तक के कारण था क्योंकर दबाव गेरा गया क्या कि जासे में दबाव गेरा गया क्या क्या का पर लोबन दिया से परदेश में करमचारी यूनियन भी किसाना ना अपना समर्थन देन लाग ली से तैसे बीच आपना हम जानकार देदे कई कि इसे संगठन से जो अपनी मांगा ना लेका इब भी आंदोलन रत से तैसे बीच सरसा में शुकरवार ना सेंटर ओफ इंडियन प्रेड यूनियन यानी सीटू के आहवान पर किसान मज़ूर और करमचारिया ने डिप्टी सीम दुशन चोटाला के आवास के गहराओ का परियास करया आला की बर्नारा रोड स्थित बाल बवन के नजदी कई पोलिस बल ने प्रदर्शन कारी रोके गेलें क्रिशी कानूना का गेले गेले श्रम कानूना का भी रोद जताते हुए उन तरह दकरन की मांग करी आज ये CITU के हजारों लोग जो यहाँ पे पहुँचे हैं ये जो खेती संबंदी तीन काड़े कानूना इनको वापस लेने की मांग पे ये जो चार श्रम बिलाए हैं इनको वापस लेने की मांग को लेके और हमारे अलग-अलग यूनियनों के लंबे समय से अनेक मुद्दे पेंडिंग पड़े हैं हम ये मांग लेके यहाँ पहुचे थे कि जो उपमुख्य मंतरी दुशन चोटाला जी हैं वो इन सारी समस्यों का समाधान करें बात करें और ये कोई एक बार की बात नहीं हमने क कम से कम पिछले साथ साल से हजारों चिठियां सेकड़ों चिठियां भेजी हैं लेकिन उनके समाधान नहीं हो रहे हैं आज गुसा है जनता के अंदर और हम आज यह अपना रोश प्रकट करने के यहां आए हैं अब यहां पे आके कहा SDM ने कि आपको जो 18 तारीक कर टाइम कर दे रहें उपनिक्ष मंतरी हमने कहा कि यही बात आप लिखके दे दो उनको लिखके देने में तकलीफ है इस बात को दो लाइन लिखने में क्या दिक्कत है क्या जाता उनको की 18 तारीक को फ्ला जगह पे फ्ला टाइम आपके लिए है और आपका परतिनीदी मंडला आप वहां पर आ जाहिए कि रेल्वे के नीजी करण के वी रुदमेब रेल्वे करमचारी भी आंदोलन रत नजरान लाग रेस हैं तो इससे बीच आपने जानकारी दे देदे हैं कि नौर्थ वेस्ट रेल्वे एंप्लोईज यूनियन बिकानेर मंडल के तैद बिवानी डेल्वे जंक्शन पर डेल करेंटेस्ट शिप के तहट काम कर रहे करमचारी पक्य करें जा और जोट नकी पक्य करनी के जो पावर हिवाँ अधिकारियात हैं चिनी गई से वह वापस अधिकारियात दी जा पुरानी पैंशिन बहाल करी जावे डेल्वे करमचारी का ड्याया उनका उप्लाब कर प्रवार को चीन लिया गया है उनको परमनेत नोकरी करकाम देने काम नहीं किया जा रहा है उसको लिएके और हमारे जो रेल्वी को दीजी हर्तों में देने के दू काम किया जा रहा है जी करने खिलाफ काफी जो रोस है लोगों के अंदर करमचारियों के अंदर आम जनता के अंदर काफी रोस है उनकी आवाज को उठाते हुए आज ये घेराव करने का काम किया है आज पूरे मंडल में, पूरे देश में, हर जोन में ये गजटेड अधिकारी के ओफिस के सामने के धन्ना पर देशन रखने काम किया है जिसमें सभी करमचारी खट्टा होके, अपने लोकल समिश्चे हैं, अपने डिये की किस्ट को लेके, एनपियस को लेके, ये आज धरने पर देशन रखने काम किया है जीद में सड़क के बिचो बीच एक ट्रांसफारम ला रख्या से, यो ट्रांसफारम सारा खातर सरका दर दबने होया से, आड़े जो आवाजा ही है, बाब इस ट्रांसफारमर न देखके बाद दिथोन लाग रेसे, तैसना चान की मांग, कई मैना तै आड़े के रह वासी क करन लाग रेसें, तै इपता ही प्रशासन की ओर्थर ट्रांसफारमर अटाया ने गया, जिसने लेकर 14 फरवरी ने स्थानिय लोगान एक दिन की भूख और ताल का एलान करया, स्थानिय निवासियां का किरना से कि सड़का के बिचो बीच एक ट्रांसफारमर है, जिसने लो प्रांसफारम को अटा जाएं, यहां से बालवा उनके पास बहुत ही दिक्कत हो कि आने जाने में इस लोगोगी, और जो खड़े होते दुकानों के भी यहां पर ट्रांसफारमर का मुद्धा है, तोड़ी सी जगह तोनी चाहिए, जिसने भी का संगठन की तरफ से जो तरि प्रांसफारम का मुद्धा है, इसमें बिजली विभाग और नगर परिशत का कुछ मैटर था और दोनों विभागों में समन्वे की कमी थी, इसमें कुछ पैसे जो है जमा कराने की बात आई है, एक विभाग से दूसरे विभाग, और अब क्यूंकि हमारे मामल संग्यान मे आया है, तो हम इसको जल्दी हल कराएंगे, मेरी दोनों विभागों के अधिकारी से भी बात होगे, एक समन्वे बैठा करके हम इसका जल्दी हल निकाल देंगे. आई है, एक विभाग, और अब करेशर से दूसरी ओर प्रेडिक्षन ले रे, करमचारियां का लाव नहीं लिया जाना लाग रहा से, एक और से क्यूंकि रेल्वे का नीजे करण जी डारता सरकार करना लाग रहा से, उसका बीयोग भी रोद करना लाग रहा से. करें दिवल जो है हो काफी टाइम से जोब कर रहे हैं ऐसे एक्सुरीयंस काफी है उन लोगों को समय जुद करने के लिए ये टिमांड उठाएगी है और ये उनका हग है और इसी हग को दिलवाने के लिए फेडरेशन उनके किलाब अब आज उठा रही है सरकार के किलाब तैनुन ने या खबर बाद रुगर तैसे जड़ा के रहवासी उड़े मोबाईल टावर हटान की मांग करना लाग रेस है वार्ड नमबर 40 के रहवासी से जो नुकर न लाग रेस है कि टावर तै लिकड़े नाला रेडियेशन उनकी सेहतने खराब करन लाग रेस है उनकी हेल्थ पर नुकसान गेरस है जिस ते गणए नेगिटिव जो असर से व बोतुर का पपड़ रहा है स्थानीय निवासियां की शिकायत से कि वह कई बार अधिकार्या तैस बाबत शिकायत भी कर चुक है लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुए तैस मामले में वार्ड पाश्यत के पती ने अपना रेक्शन देते हुए कि या अग यो मामला तो उनने बेराए नी था संग्यान में संग्यान माई पीछो कारवाई जरूर करेंगे तेनुन मीडिया में खबरान के बाद प्रशास ने भी इस मामले में फोरन एक्शन लेन की बात कई से वो जो ट्रावर सा लग रहा हैगा हम अटैक के मरीज हैंगे और बात इसी है कि भाया हम पर इसनी वीमारी से नी होती इंजोग्राफी सब कुछ करा रखा है तो भाया हमें तो इसी वज़े से ही आए है कि वो हटना चाहिए बहु बड़ा बड़ा धन्यवाद तो नगर नि लिए हम पिछले 15 दिनों से नगन निकम के चक्कर काट रहे है हमसे डेली कह देते आज कारवाई हो जाएगी कल हो जाएगी आज हो जाएगी तेक कोई नहीं और रात को काम चलाए जाता और अवैत रिटावर लग रहा है कोई नौलीज नहीं है मुझे तो अभी पता यह पूछो आपके पास मेरे पास कोई तावर लगाता तावर रोज लग रहे हैं यह कोई बार नमबर 40 के सिकायत नहीं और इस तावर को लेगा मेरे पास कोई भी नहीं आदमी आया ने को सिकाता है अगर बार नमबर 40 के वो कह रहे हैं तो अभी आपके टीम भी है और जो भी नहीं वह नसर करवा होगी वह अमल में लगा जाए हैं तो जो जो अथ्राइज डे जिन वो पर्मिशन मिलेगी वो टावर तो लगेंगी लेकिन जो अनुथ्राइज टावर है उनका बार बार चे तेनुने चर्खिदादरी ते फरजी एंकाउंटर की एक ख़बर शामी आई थी ते इस फरजी एंकाउंटर में बिंदर नाम के एक सक्ष की हत्या कर दी गई थी तो उसने लेकर उनके जो परिबार जन से वह गणे चोम ऐसे हैं और इस थानिये लोगा ने और उनके परीज ज़ना का केंना से कि वह प्लिस की कारवाई तै असन्तुष्ट है रून ने मामले की जांच कि से दूसरी एजंसी तकरान की मांग करी तेरो नने चर्खिदादरी पुलिसर दिखक विनोथ खुुमार ने बताया से के म्रत के परीजन पुलिस की कारवाई तता परिवार ने एक नोक्रीदेन की मांग करी है कि मुख्य दिमांड ये थी कि किसी अपने इंडिपरेंट अजेंसी से इसकी जाच कराई जाए इनको लोकल पुलिस पर यकीन नहीं था तो हमने इनकी डिमांड पर क्राइम ब्राँच में इसको ट्रांसफु करा दिया देखिए मैं जो आधितक हमने इसमें कारवाई कि है मैंने इनको सब बताया था जो अब तक की कारवाई है लेकिन ये उससे संतुष्ट नहीं थे तो इनकी संतुष्टी के लिए और इनकी डिमांड पर हमने फिर इसको क्राइम ब्राइंच में चांस्ट करा जिए तो यह जो पुलिश ने फैसला लिया इससे आप खुछ हैं क्या मांग करते हैं अब यहां का परारी था जी यहां का मालिक फैस्पी साथ खुज कर सकते थे जी आप रोज अपने हाँ से पुलिस प्रसासन फैल है जी मेरे को नाई लगा हुए आज हम बिंदर अत्या कांड को लेकर एस्पी साथ से मिले थे नहीं बुलाया था और उनसे बात हुए थी उन्होंने केस को क्राइम ब्रांच में ट्रास्वर कर थिया है और जल्दी नहीं दियाना की कही है लेकिन हम इस बात से संतुष्ट नहीं है हम यह चाहते हैं कि पूरा उनको नहीं मिले और जितने भी सामिल थे सब गिरिफतार हों और उसको पचास लाक कि उसको दिलाना सुष्चित करें हम इस डिमांड पर कायम है आज पांस दिन गुजर चुके हैं हमने दो तिन बार परसासन कॉल्पी में टन्बी दिया है परसासन से मिले भी हैं उसके बावजूद अब तक कोई गर्फतारी नहीं हुई है तिरस एक बंदे की गर्फतारी क कुतला फुक का गया है उसके इस्तिफे की मांग की जाएगी और अब हमारे साथ वेपार मंडल या अन्ने समाजिक संग्ठन आ गए हैं हम एक अप्ते का अल्टिमेटम भी दे रहे हैं अगर इस दोरान पुलिस ने सभी आरुपियों की गर्फतारी नहीं की तो बजार परिणाम भी निकल सकते हैं उसके लिए परसासन जिम्यवार होगा तो हमारे से बुलिटिन में आज ता इंतनी एक खबर से लेकिन बुलिटिन पजान तपाल्याम आपने एक सवाल बतावां से सारे दर्शे का तैस सवाल समारा क्या केंद्र सरकार को फिर से किसानों को नई सेरे से बाद चुत के लिए बुलाना चाहिए हाँ के लिए यस टाइप कीजी ना के लिए नुटाइप कीजे और अपना जवाब हमें बताव कीजी जह दो कि अना दोसा है, कर दोसा है, उनाका समार है! तो सब्सक्रीवbn